तो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Ujjwal Sansar में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, अगर आप bsc agriculture की जो entrance exam की तैयारी आप कर रहे हैं और एग्ज़ाम में बहुत सारे सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उन्हीं सब सब्जेक्टों से आज हम कुछ क्वेश्चन लिए हुए हैं और उन्हें सॉल्व कराने वाले हैं। तो आप लोग इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। इस वीडियो में 45 प्लस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जिससे आपके entrance exam में entrance exam क्रैक करने में आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा, काफ़ी मदद मिलेगी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे जो आपका पहला क्वेश्चन है, आप लोग देख सकते हैं कि सर्वप्रथम भारत भूमि पर पालन शुरू किया गया था, यानी भारत भूमि पर सबसे पहले पालन किसका शुरू किया गया था, तो भेड़ का जो पालन है सबसे पहले शुरू किया गया था, वही सतहत्तर सौ से अठहत्तर सौ बीसी के आसपास शुरू किया गया था। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, भारतीय गाय का जंतु वैज्ञानिक नाम, यानी भारतीय गाय का जंतु वैज्ञानिक नाम क्या है, तो यहाँ पे दिया Capra hircus, Bos taurus, Bos indicus, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो केवल हम, अ, जो आपका करेक्ट आंसर है बस उसी को बताएंगे, नहीं वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो आपका जो इसका आंसर है वह है बॉस इंडिकस, यानी भारतीय गाय का जो जंतु वैज्ञानिक नाम है वह बॉस इंडिकस है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं तीसरा क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे है कि पशुओं के पालतूकरण में आवश्यक चरम सम्मिलित है, यानी पशुओं के पालतूकरण में कितने चरम सम्मिलित हैं, तो पशुओं के करण में दो चरम सम्मिलित हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दिया है पशुओं के पालतूकरण का प्रमुख आधार क्या है, तो सामाजिक उपयोगिता, धार्मिक, ये तीनों, तीनों, तीनों आधार मानकर हम पशुओं का पालन करते हैं, यानी यहाँ तीनों आधार मानकर पशुओं का पालन हम करते हैं। पशु की मू-, मूल आवृत्ति क्या होती है, यानी पशु की मूल आवृत्ति क्या है, भोजन प्राप्ति, आत्मरक्षा या दोनों। तो बहुत सारे लोग दोनों पे टिक करेंगे, लेकिन नहीं, इसका जो आपका करेक्ट आंसर है वह है भोजन प्राप्ति। भोजन प्राप्ति के लिए हम क्या करते हैं, पशुओं की पालन करते हैं। उसके बाद छठवां क्वेश्चन है, पशुओं में मानव की तुलना में अधिक विकसित होती है। एक मनुष्य है और एक पशु है, मनुष्य से ज़्यादा पशु में क्या विकसित होता है, तो उसकी जो ज्ञानेंद्रियाँ होती हैं वह सबसे ज़्यादा पशु में विकसित होती हैं। आपका जो अगला क्वेश्चन है वो यहाँ पे है कि पशु, पशु पालन विज्ञान द्वारा हम सीखते हैं, यानी पशुपालन विज्ञान द्वारा हम क्या सीखते हैं, तो पशुपालन विज्ञान द्वारा हम आर्थिक उत्पादनों की कला सीखते हैं। यहाँ पे बहुत सारे, अ, ऑप्शन हैं, अधिक उत्पादन लेने की कला, आर्थिक उत्पादनों की कला, पशु को स्वस्थ रखने की कला, तीनों तो नहीं। यहाँ पे जो आपका मेन, अ, आंसर है वह है बा। उसके बाद आपका अगला है संकर प्रजनन नीति में युक्त विदेशी नस्ल है, यानी संकर विधि द्वारा कौन सी ऐसी नस्ल है जिसे हम प्राप्त किए हैं, तो आपका जो है होलिस्टीन फ्रीजियन एक ऐसी नस्ल है जिसे संकर विधि द्वारा या संकर नीति द्वारा प्राप्त किया गया है। उसके बाद नौवां क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि बीमारी पैदा करने वाले सूक्ष्म जीवों को कहते हैं, जो बीमारी पैदा करते हैं उन सूक्ष्म जीवों को क्या कहते हैं, तो रोगाणु कहते हैं। उसके बाद आपका दसवां क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि प्राणी अनुकूल प्रक्रिया में सम्मिलित महत्वपूर्ण कारक है, तो इसमें ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं कि अनुवांशिक, पर्यावरणीय, दोनों। तो इसका जो मेन आंसर है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोनों, यानी आनुवांशिक के यानी जेनेटिक के वजह से और इन्वायरमेंट फैक्टर की वजह से भी क्या होता है, प्राणी में जो चेंजेस है वो देखने को मिलती हैं। उसके बाद जो आपका अगला क्वेश्चन हुआ है, लगभग 600 वर्ष मतलब 600 बीसी पूर्व मनुष्य द्वारा पालतू बनाए गए जानवर हैं, तो उसका जो जानवर वो है वह इसका जो है सभी यानी भेड़, बकरी, गाय, इसके सभी ऑप्शन सही हैं। उसके बाद अपने बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, दे रहा है कि वातावरणीय ताप व आर्द्रता अधिक होने पर पशु उत्पादन होता है, यानी जब वातावरणीय मतलब जो इन्वायरमेंट में जब आर्द्रता ह्यूमिडिटी अधिक होने लगती है तो क्या होता है, उत्पादन बढ़ता है, घटता है, क्या स्थिर रहता है? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वह होगा घटता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि वर्षा ऋतु में तापमान तथा आर्द्रता बढ़ने से पशुओं में क्या होता है? तो उपरोक्त सभी, यानी बाह्य परजीवी बढ़ते हैं, अंतः परजीवी बढ़ते हैं, बीमारियां बढ़ती हैं। जब ह्यूमिडिटी या मॉइस्चर ज़्यादा होगा तो बीमारी लगने की संभावनाएं उतनी ही ज़्यादा होंगी। उसके बाद आपका चौदहवां क्वेश्चन है वह है कि देश के कुल दुग्ध उत्पादन में भैंसों का योगदान है, कितना प्रतिशत भैंसों का योगदान है जो पूरे देश में दूध का उत्पादन होता है? तो चौवन प्रतिशत उनका भाग है या उनका योगदान है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल कार्य कार्यरत जनसंख्या का कितने प्रतिशत दूध उत्पादन व्यवसाय में संलग्न है? तो पाँच प्रतिशत है। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, विश्व की भैंस आबादी का भारत में पाया जाने वाला भाग है, कितने परसेंट कितने प्रतिशत पर पाया जाता है? तो पचास परसेंट से अधिक पर पाया जाता है। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की कुल राष्ट्रीय आय में गाय तथा भैंस का योगदान है, मतलब जो इंडियन इकोनॉमिक है उसमें आ, मतलब अपना जो गाय और भैंस है उनका कितना प्रतिशत योगदान है? तो उनका पंद्रह प्रतिशत योगदान है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि भारत में गाय का प्रतिशत औसत दूध उत्पादन कितना है। भारत में गाय का जो औसत दूध उत्पादन है वह कितना है? तो वो आपका है एक सौ पचहत्तर लीटर। उसके बाद उन्नीसवां है कि भारत में भैंस का औसत दूध उत्पादन, मतलब जो जितनी भी भैंसें हैं उनमें से लगभग लगभग सभी भैंसें कितना दूध देती हैं उसका एक औसत वो है, तो इसका जो ऑप्शन है वह चार सौ नब्बे लीटर है। उसके बाद आपका बीसवां आंसर है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि गायों में क्रमशः प्रमुख दुधारू, द्विकाजी तथा भारवाही नस्ल हैं। दोस्तों जो भी गाय की गाय की जितनी भी भैंसें हैं या सॉरी गाय की जितनी भी नस्ल हैं या भैंस की जितनी भी नस्ल हैं उनके जो नाम को याद करने के लिए हमने ऑलरेडी एक ट्रिक बना दिया है। अगर आप लोगों ने वह ट्रिक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, आप लोग वहाँ पे जाइए और गाय भैंस की जितनी नस्लें हैं आप लोग उन्हें देख कर वहाँ पे याद कर सकते हैं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वह साहिवाल, हरियाणा, नागौरी होगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आपका इक्कीसवां क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हरियाणा किस गाय का मूल उत्पत्ति स्थान है, यानी हरियाणा जो है वह किस गाय का मूल उत्पत्ति स्थान है? तो हरियाणा, क्योंकि एक आपकी गाय गाय की नस्ल है हरियाणा, उस उसका जन्म स्थान, उसी के जन्म स्थान के अनुसार ही उसका नाम पड़ा गया। उसके बाद आप लोगों का यहाँ बाईसवां क्वेश्चन है, आप लोग देख सकते हैं कि कठियावाड़ गुजरात किस नाम से जानते हैं? तो कठियावाड़ गुजरात से गिरी के नाम से जानते हैं। गिरी का जो जन्म स्थान है वह कठियावाड़ गुजरात है। उसके बाद आपका तेईसवां क्वेश्चन है, सबसे अधिक दूध वसा वाली भैंस है, सबसे ज़्यादा दूध वसा किस भैंस में पाई जाती है? तो मेहसाना में पाई जाती है। सॉरी दोस्तों, सबसे अधिक दूध वसा किसमें पाई जाती है? तो भदावरी में पाई जाती है। भैंस की सबसे छोटी नस्ल है, भैंस की जो सबसे छोटी नस्ल है वह भदावरी है। और होलिस्टीन फ्रीजियन गाय का मूल स्थान कहाँ है? तो होलिस्टीन गाय का फ्रीजियन का जो जन्म स्थान है वह आयरलैंड है। और भैंस की किस नस्ल में गलकंबल विकसित होता है? यानी गलकंबल मेनली जो होता है वह गायों में पाया जाता है, लेकिन भैंस की एक नस्ल है जिसमें गलकंबल पाया जाता है, तो वह जाफराबादी नस्ल है जिसमें गलकंबल पाया जाता है। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं भैंस की संकर नस्ल है। भैंस की एक कोई नस्ल है संकर, तो उसे मेहसाना, मेहसाना एक भैंस की एक संकर नस्ल है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं भैंस की किस नस्ल में की त्वचा का रंग तांबे जैसा होता है? तो भैंस की एक ऐसी नस्ल है जिसका जो त्वचा होता है वह तांबे के जैसा होता है, तो वह भदावरी है। भदावरी का जो रंग होता है जिसमें सबसे ज़्यादा दुग्ध वसा पाई जाती है, और भदावरी भदावरी का रंग भी तांबे जैसा होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भैंस की किस नस्ल के शरीर का सफ़ेद धब्बे पाए जाते हैं? यानी भैंस की कोई ऐसी नस्ल है जैसे आप लोग साहिवाल में देखते हैं या आ, क्या बोलते हैं वो होलिस्टीन फ्रीजियन में देखते हैं या जर्सी में देखते हैं, जिस प्रकार धब्बे पाए जाते हैं उसी प्रकार भैंस की एक नस्ल है जिसमें धब्बे पाए जाते हैं, तो वह नीली रावी है। नीली रावी में भी उसके शरीर में कुछ धब्बे पाए जाते हैं। उसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रजातियों के अंतः पर प्रजननकारी पशु का समूह जिनका मूल उत्पत्ति स्थान तथा विशिष्ट लक्षण समान हो उनको कहते हैं। तो उनको क्या कहते हैं आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, उनको नस्ल बोलते हैं। उसके बाद इकतीसवां क्वेश्चन है, कौन सी नस्ल भैंस तथा बकरी दोनों में पाई जाती है? यानी भैंस की ऐसी कोई ऐसी नस्ल है जिनका नाम दोनों में पाया जाता है, तो सूरती। सूरती एक ऐसी नस्ल है जो भैंस की नस्ल भी है और बकरी की नस्ल भी है, सेम नहीं है, बस नाम सेम है, यहाँ पे नाम की बात की जा रही है। उसके बाद आपका बत्तीसवां क्वेश्चन है कि मोरिनो भेड़ का जन्म स्थान कहाँ है? मोरिनो भेड़ का जन्म स्थान ऑस्ट्रेलिया है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, भेड़ के मांस को क्या कहते हैं? जो भेड़ होता है उसके मांस को क्या बोलते हैं? तो मटन बोलते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि सबसे महीन पाश्मीना यानी पाश्मीना ऊन किस बकरी से प्राप्त होता है? तो पाश्मीना जो ऊन होता है वहाँ पे, यहाँ पे ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे ऑप्शन में दिया हुआ कि बाबरी बकरी, बाबरी बकरी, जमुनापारी बकरी और पाश्मीना बकरी, तो बीटल बकरी। तो पाश्मीना ऊन पाश्मीनी बकरी से प्राप्त होता है। दोस्तों बहुत इजी इजी क्वेश्चंस हैं, आप लोग ध्यान से देखिए, ध्यान से पढ़िए, आप लोगों का सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा इस बार। उसके बाद आपका जो अगला क्वेश्चन है, बकरी की नस्ल, बकरी की किस नस्ल को विश्व की दूध की रानी कहा जाता है? यानी बकरी की एक ऐसी नस्ल है जिसे विश्व की दूध की रानी कहते हैं, तो सानेन बकरी को कहते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत में गरीबों की गाय के रूप में जाना जाता है, तो भारत में गरीबों की गाय के रूप में किसको जाना जाता है? ऑप्शन में है गाय, भैंस, भेड़, बकरी। तो ज़्यादातर लोग तो गाय मारेंगे, लेकिन गाय ऑप्शन नहीं है, बकरी ऑप्शन है। भारत में जो भी गाय के रूप में माने जाते हैं उन्हें बकरी बोलते हैं, गरीबों की गाय। उसके बाद दिया है कि जमुनापारी, जमुनापारी बकरी का मूल स्थान कहाँ है? जमुनापारी बकरी का मूल स्थान इटावा है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, भेड़ का गर्भकाल होता है या भेड़ जो होती है उसका गर्भकाल कितने दिन का होता है? तो दिया है तीन सौ सात से तीन सौ दस दिन, दो सौ अट्ठाईस दिन, एक सौ पचास दिन। तो जो भेड़ का गर्भकाल होता है वह तीन सौ सात से तीन सौ दस दिन होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, उनतालीसवां क्वेश्चन है कि दूध, ऊन तथा मांस तीनों दृष्टिकोण से उत्तम भेड़ की नस्ल है। तो लोही। भारत में सबसे अधिक भेड़ पालने वाला प्रदेश है। भारत में सबसे अधिक भेड़ कहाँ पाला जाता है? ऑप्शन में है पंजाब, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, कश्मीर। तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा भेड़ का पालन किया जाता है। तो सो दोस्तों उसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इकतालीसवां क्वेश्चन कि विश्व, विश्व की कुल भेड़ आबादी का भारत में कितने प्रतिशत पाला जाता है? तो पाँच प्रतिशत पाला जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि भेड़ की आयु होती है, जो भेड़ होती है उसकी आयु कितने दिन होती है? तो भेड़ की जो आयु होती है वह दस से बारह वर्ष होती है। अगला क्वेश्चन है, भेड़ को चिन्हित करने के लिए उपयोग की जाने वाली विधि कौन सी है? तो भेड़ को चिन्हित करने के लिए उपयोग की जाने वाली जो विधि है ईयर ब्रोच है। इस विधि के द्वारा भेड़ को हम चिन्हित करते हैं या भेड़ को पहचानते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि भारत में बकरियों की पहचानी गई नस्ल है, यानी भारत में कितनी बकरियां पहचानी गई हैं? तो भारत में इक्कीस बकरी की ऐसी नस्ल हैं जिन्हें पहचाना जा चुका है। और अगला क्वेश्चन है पैंतालीसवां क्वेश्चन कि शहर में प्रमुख रूप से पीली पीली यहाँ पे दिया, लेकिन यहाँ पे रहेगा पाली जाने वाली। पाली जाने वाली बकरी की नस्ल को नस्ली है, सॉरी नस्ल है। तो शहर में ऐसी कौन सी नस्ल है बकरी की जिसे शहरों में पाला जाता है? तो उसका जो नाम है वह है बाबरी बकरी। सो दोस्तों यही था आज का वीडियो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप लोग भी किसी कंपटीशन एग्ज़ाम या entrance exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर entrance exam और agriculture entrance exam को की प्रिपरेशन कराई जाती है। और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।